Hello friends, planet of food में आपका स्वागत है। मैं अतिका आज आपके लिए लेकर आई हूँ अपनी एक न्यू रेसिपी जिसका नाम है Condensed मिल्क। ये बहुत ही आसान होता है बनाना, साथ ही में जो इसका मेन इंग्रेडिएंट हमारा दूध होता है जो कि बहुत ही आसानी से हमारे घर में मिल जाता है। Condensed मिल्क बहुत से डेजर्ट में यूज़ होता है, जैसे कि हम बर्फ़ी, हलवा, कपकेक्स, आइसक्रीम। तो आइए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए अब हमें चाहिए एक लीटर दूध। मैंने यहाँ पर गाय का फ्रेश दूध लिया है। साथ ही में मैंने एक कप चीनी, जिसको मेजर करने से इसका वेट 200 ग्राम है, और साथ ही में मैंने बेकिंग सोडा दो पिंच लिया है। तो आइए अब हम अपना Condensed मिल्क बनाते हैं। अब हमने एक पैन लिया है, उसमें हम अपना दूध डालेंगे। हम ऐसा पैन लेंगे जिसका बॉटम हैवी हो, ताकि जब हम अपना दूध पकाएं वो दूध हमारा जले ना। दूध डालने के बाद अब हम अपनी फुल फ्लेम पर अपने दूध में बॉईल आने देंगे। टेन मिनट्स के बाद अब हमारे मिल्क में बॉईल आ गया है। हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद इसमें अपनी शुगर को ऐड करेंगे। शुगर को ऐड करने के बाद इसे एक बार अच्छे से चला लेंगे और चलाने के बाद हम इसके अंदर अपना बेकिंग सोडा भी डाल देंगे और उसे भी एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम अपनी फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही दूध को पकने देंगे। इसी तरह हम अपने मिल्क को हर दो तीन मिनट के बाद चलाते रहेंगे। हमें अपने स्पैचुला को बिल्कुल अपने पैन के बॉटम तक लेकर जाना है और फिर अपने मिल्क को चलाना है, जिससे कि हमारा जो मिल्क है वो बॉटम पर चिपकेगा नहीं। और साथ ही में अपने स्पैचुला को हमें पैन के कॉर्नर्स पे भी चलाना है, जिससे जो दूध में मलाई आती रहती है वो कॉर्नर्स पे चिपकेगी नहीं और साथ के साथ वो हमारी क्लीन होती रहेगी। स्पैचुला इस काम के लिए बहुत ही अच्छा रहता है, इससे पैन के कॉर्नर्स एकदम क्लीन हो जाते हैं आसानी से। इसी तरीके से हम अपने दूध को अब चलाते रहेंगे। हमें अपने मिल्क को चला चला कर जो वो हमारे मिल्क में वाटर कंटेंट है उसे हमें सिक्सटी परसेंट तक कम करना है। इसी तरीके से हम इसे पकाते रहेंगे। Condensed मिल्क को हम मिल्क पाउडर से भी बना सकते हैं, वो वाला मेथड मैं आपसे जल्द ही शेयर करूंगी। अब हमारे Condensed मिल्क का कलर चेंज होने लग गया है, जिससे हमें पता चल रहा है कि हमारे मिल्क अब थिक होना काफ़ी स्टार्ट हो रहा है। अब हम अपनी गैस को कम करेंगे। गैस कम करने के बाद हम इसी तरीके से अपने मिल्क को हर दो मिनट के बाद चलाते रहेंगे। जब हमारा मिल्क लगभग वन थर्ड रह जाएगा, हम इसको गैस को बंद करेंगे। अगर आपका Condensed मिल्क ज़्यादा थिक हो जाता है तो आप उसके अंदर दूध ऐड करके उसकी कंसिस्टेंसी जैसी आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं।
अब हम एक बॉल लेंगे, उसमें Condensed मिल्क डालेंगे और इसे ठंडा होने के बाद हम इसे चेक करेंगे। जैसे कि हम देख रहे हैं, इसमें एक तार की चाशनी आ रही है। इसका मतलब ये है कि हमारा Condensed मिल्क तैयार है। अब हम अपनी गैस बंद करेंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर आने देंगे। ठंडा होने के बाद हमने इसे सर्व कर लिया है। जैसे कि आप देख रहे हैं, इसकी कंसिस्टेंसी अब पहले से थोड़ी थिक हो गई है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि यह आपको कैसा लगा।
और साथ।
साथ ही में मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you friends.